दोस्तों, आप सभी को पता ही होगा कि पश्चिम बंगाल में लगभग पिछले 2 सालों से mgnrega का काम बंद है। तो पश्चिम बंगाल के जॉब कार्ड होल्डर्स को काम मिल सके, इसको देखने के लिए पश्चिम बंगाल के सरकार ने खुद से कर्मश्री नाम का एक प्रकल्प यानी कि स्कीम लॉन्च किया है, जिसके माध्यम से पश्चिम बंगाल के हर एक जॉब कार्ड होल्डर्स जो कि काम करना चाहते हैं उनको साल में 50 दिन का काम दिया जा सकता है। तो आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे कि इस स्कीम का क्या क्या मेन हाईलाइट पॉइंट है, कैसा ये पूरा प्रोसीड्योर होगा, मतलब कि कैसे डिमांड होगा, कैसे एलोकेशन होगा, कैसे उनको काम दिया जाएगा, कितना उनको फंड दिया जाएगा, मतलब कि पेमेंट किया जाएगा, कितना रुपए, ये सारे डिटेल्स आज के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा देखिए। चैनल पर पहली बार तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। चलिए देख लेते हैं आज का वीडियो।
Audio Jungle.
तो देखिए, यहाँ पे सबसे पहले इस प्रोजेक्ट का बैनर यहाँ पे आपको दिखाई देगा। अभी देख लेते हैं कि क्या क्या ऑब्जेक्टिव है, क्या क्या सोर्स है, मतलब ये एकदम डिटेल में हम देखेंगे। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव, यहाँ पे देखिए, the objective of Karmashree scheme is to provide at least 50 days work wage employment to each job card holder household in the financial year. मतलब कि एक फिनेंशियल ईयर में सभी जॉब कार्ड होल्डर्स को कम से कम 50 दिन का काम देने की यहाँ पे लक्ष्य है। यहाँ पे अभी देखिए कौन कौन से जॉब कार्ड होल्डर एलिजिबल होंगे। देखिए, जो सारे ग्राम पंचायत के या फिर रूरल जो भी अनस्किल्ड वर्कर है जिनके पास mgnrega का जॉब कार्ड है, वो सारे इस प्रोजेक्ट में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होंगे। और अगर किसी के पास जॉब कार्ड नहीं है तो उनको जॉब कार्ड देने की भी यहाँ पे बात किया गया है। उसके बाद स्कोप देखिए, कहाँ पे काम दिया जाएगा। देखिए, सभी job card holder will engage in different development works of the departments of the state government where there is a scope of engagement of unskilled worker. यानी कि जहाँ पर भी अनस्किल्ड वर्कर का ज़रूरत होगा सरकार के अन्य विभाग के सारे काम में वहाँ पे mgnrega जो जॉब कार्ड होल्डर्स है, अनस्किल्ड लेबर, उनको एंगेज किया जाएगा। मान लीजिए कि कोई बिल्डिंग हो रहा है, उसका फाउंडेशन मिट्टी काटने का काम है, वहाँ पे अनस्किल्ड लेबर चाहिए, तो वहाँ पे सरकार द्वारा mgnrega जॉब कार्ड होल्डर्स को एंगेज किया जाएगा। उसके बाद देखिए, सारे डिपार्टमेंट को इस तरीके से एक एनुअल एक्शन प्लान भी बनाना होगा। अभी देखिए प्रोसेस क्या है, कैसे कैसे होगा ये काम। पहले देखिए नंबर 1 पे देखिए annexure 1 work demand form, मतलब कि इस फॉर्म के द्वारा जॉब कार्ड होल्डर ग्राम पंचायत में या फिर बीडीओ ऑफिस में काम की मांग करेंगे। उसके बाद देखिए एनेक्सर 2, ये है डिमांड एंड एलोकेशन रजिस्टर। ये ग्राम पंचायत या फिर ब्लॉक पंचायत मेंटेन करेंगे, जहाँ पर जॉब कार्ड होल्डर्स का डिटेल रहेगा, आधार नंबर रहेगा, काम कितना दिन उन्होंने काम मांगा, कितना दिन उनको काम मिला, ये सारे डिटेल्स इस रजिस्टर में रहेगा। इसको मेंटेन करेंगे ग्राम पंचायत या फिर ब्लॉक पंचायत। अभी देखिए नंबर 3 पे देखिए एनेक्सर 3 है। एनेक्सर 3 जो है वो देखिए यहाँ पे पहले जब भी काम होगा, मतलब कोई भी डिपार्टमेंट में काम शुरू होने जाएगा, उससे लगभग कम से कम 7 दिन पहले डिपार्टमेंट की तरफ से एक इंटीमेशन यानी कि सूचना जाएगा DNO यानी कि डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर को एनेक्सर 3 के मार्फत, मतलब कि इसमें जो प्रिस्क्राइब फॉर्मेट है उस फॉर्मेट को फिलअप करके DNO sir को भेजना होगा, जिसमें कि लेबर रिक्वायरमेंट की डिटेल्स रहेगा, मतलब कि कितना दिन काम है, कितना लेबर चाहिए, ये डिटेल्स उसमें रहेगा। उसके बाद एनेक्सर 4 आप देख सकते हैं। एनेक्सर 4 में BDO जो PIA होगा, मतलब कि प्रोग्राम इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी, यानी कि जो भी डिपार्टमेंट काम को एग्जीक्यूट करेंगे उनको इंटीमेट करेंगे कम से कम 3 दिन पहले, काम शुरू होने के 3 दिन पहले। एनेक्सर 4 में उनको इंटीमेट यानी कि सूचित करेंगे कि कौन कौन से वर्कर्स एंगेज हुआ है, कितना दिन के लिए एंगेज हुआ है, ये डिटेल उसमें रहेगा। उसके बाद एनेक्सर 5 जो है, एनेक्सर 5 में BDO will intimate job card holders about assignment of the work, मतलब एनेक्सर 5 में सभी जॉब कार्ड होल्डर्स जिनको उस काम में एंगेज किया गया है उनको सूचना जाएगा कि कितना दिन उनको काम मिला है, कौन से तारीख से कौन से तारीख उनको काम मिला है, ये सारे डिटेल्स उसमें रहेगा। इसके बाद देखिए एनेक्सर 6, ये है एम्प्लॉयमेंट सीट, यानी कि जब भी काम शुरू होने जाएगा कॉन्ट्रैक्टर या फिर एजेंसी जो काम करेंगे उनको एक एम्प्लॉयमेंट सीट दिया जाएगा, जहाँ पर जॉब कार्ड होल्डर्स का नाम भी रहेगा। तो उनको डे बाय डे वो फिलअप करना होगा कि कौन सा जॉब कार्ड होल्डर यानी कि वर्कर प्रेजेंट थे, कौन सा एबसेंट थे, ये सारे डिटेल्स उसमें लिखना होगा। साथ ही पेमेंट डिटेल्स भी वहाँ पे एक एक करके लिखना होगा। उसके बाद एनेक्सर 7 जो है, एनेक्सर 7 ये है कि जब भी काम कंप्लीट होगा कॉन्ट्रैक्टर या फिर एजेंसी एनेक्सर 7 में डिटेल्स देंगे कि काम कंप्लीट हुआ है, साथ ही जॉब कार्ड होल्डर्स को एंगेज कर कर ही काम को कंप्लीट किया गया है। इस तरीके से एक कंप्लीशन रिपोर्ट देना होगा। और उसके बाद आखिर में एनेक्सर 8 ये है कि एक कंपाइल रिपोर्ट होगा, मतलब कि उसमें कि सारा डिटेल्स रहेगा कि कितना दिन काम मांगा गया, कौन से डिपार्टमेंट का काम है, कितना दिन काम प्रोवाइड किया गया, कौन कौन से वर्कर को काम दिया गया है, और ये सारे डिटेल्स कितना पेमेंट मिला है सारे डिटेल्स उस एक रिपोर्ट में रहेगा, जो कि एकदम आखिर में कंपाइल एक रिपोर्ट होगा एनेक्सर 8। तो ये सारे फॉर्मेट कैसे फिलअप करते हैं मैं ये अगले वीडियो में दिखाऊंगा। तो अभी देखेंगे कि फंड कहाँ से मिलेगा। देखिए इसके लिए कोई अलग से फंड नहीं मिलेगा। देखिए no separate fund will be required for the implementation of the work. मतलब जैसे कि आप जानते हैं डिपार्टमेंट का जो ऑलरेडी मतलब फंड मिला है उसी फंड से काम हो रहा है और उसी फंड से लेबर कंपोनेंट का जो पेमेंट है मतलब कि एक्सपेंडिचर है उसी से ही अनस्किल्ड लेबर को पेमेंट दिया जाएगा। और पेमेंट करेंगे, इनिशियल पेमेंट करेंगे कॉन्ट्रैक्टर को एक साथ पेमेंट दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे देखिए पेमेंट कैसे किया जाएगा। यहाँ पे लिखा है कि payment of wage of job card holders engaged in the work will be made by contractor और एजेंसी। और मिनिमम वेज एक्ट जो है 1948 उसको मद्देनजर रखते हुए जहाँ जिस समय जो मिनिमम वेज रेट रहेगा मिनिमम उनको वो पेमेंट देना होगा। तो ये सारे डिटेल्स, तो ये पूरा वेस्ट बंगाल की कर्मश्री स्कीम के बारे में पूरा डिटेल्स मैंने आपको बता दिया। आगे के वीडियो में जो सारे एनेक्सर है, जो फॉर्मेट्स है उसको कैसे फिलअप कर सकते हैं ये मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कुछ भी इंक्वायरी हो तो नीचे comment बॉक्स में ज़रूर लिखिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में।